नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टुक्रियासरी फट डेली डोज ओफ इंडियन फुटबोल एंज सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इंडियन नेशनल टीम के लिए प्रोब्लम खतम होने का नाम नहीं ले रही है, अब यहाँ पे अनवर अली को भी एक सीरियस इंजरी हो होगी और उसके बाद पता चलेगा कि कितना सीरियसने से इंजरी का एंड कितने time के लिए बाहर होते हैं अगर लंबे time के लिए बाहर होते हैं then definitely he is going to miss the World Cup Qualifiers match against Kuwait अगर हो ता है यह अगर अगर होता है तिन इस बिग ब्लोग फ़र और इजानल टीम क्योंकि हम सब लेकिन अगर आप अनुवर रिली का ओप्सन देखे तो आपके पाँ साना मैता बें चोंगनुना यह तीनों में से कोई भी खेल ले आप अनुवर रिली का रिप्लेसमें उस सेंस में कर पाऊगे क्योंकि जो लीडर्शिप क्वालिटी आपकी बेकलाइन में जिस तरह की कामन की है और संदेश जिंगान भी आउट ओफ फॉर्म दिख रहे है तो वह भी एक बड़ा कंसर्ण है तो अगर यहां पर अनुवर रिली हैं जिक्सन अवेलबल नहीं होते व्ल्टक पॉलिफायर्स में तेहन कुवेत के सामने काफी ज़्यादा प्रोब्लम में बढ़ने वाल लाइन जिस तरह की मैस्ति काफी एक क्लोस फाइट में देखनों को मिला एन बसुंद्रा किंग्स ने जबर्दस प्रफॉंस दिया है मेरे इसाब से जिस तरह से उनकी फ्रॉंट लाइन है आई थिंग रोबिन्यों भाई जो उनके ब्राजिलियन प्लेर है इस शुड़ भी और टार्गेट करना चाहे बंदे की जो क्वालिटी है औरी जिस तरह से उनकी ड्रिवलिंग क्वालिटी जिस तरह से शॉर्ट टेकिंग अबिलिटी है आज भी आप देखे एक सोड उनों ने जो लिया वो पोस्ट पे लिट हुआ ईट बेटर चांसे सा अगर आप देखे तो बसंदरा किंग्स ने आप बोलेंगे कि दो बार उन्होंने पोस्ट पे इट किया और ओर अल दे लुक्स मोर युक्स एक से कि स्वलिद टिप कंपरेटिव दू मोहन बगान जिस तरह से मैंने बोला कि फरंट लाइन में उनके पास मिगेल है डोरियल टन हो या फिर जो उनका बंगलादेशी विंगर है राकीब इन सबने यहाँ पे क्विक विंगर से उनके पास एन उन्होंने एक्सपोस किया यहाँ पे क्यावलदी की मोहन बगान को मोहन बगान के लिए अगर आप देखे तो जो प्रॉब्लम दीख रही है आइटिंग वह एक डिफेंसिव मिद्फिल्डर की हमको पता है क्योंकि ग्लान मार्ती साथ खेल रहे थे लेकिन यहाँ पे पास इतने वह पास इतने विंगर फिर आपके पास चांसे कम होता है कि आप वहां से रिकवर कर पाऊ या फिर आप उसको रोग पाऊ इंटर्सेप्ट कर पाऊ कुछ भी कर पाऊ अगर यहां पर आप ने जाती है यहां पर फिर उनको चाहिए वह सोलीड डिफेंशिव मिद्फिल्डर जोनी को या फिर यहां पर जानुयरी में किसी और को सायन करना पड़ेगा तब ही आप एकस्पेक कर सकते कि यहां पर आपकी अप्रीज कर पाएंगे अदरवाइस ए या फिर जोनी को को तब तक फीट हो जाते है तेन ही इस वी बिरिंग बेक आइपका क्या बलती की नोकाउट स्टार्ट होगा तो आपके मांस जानुवरी ट्रांसफर विंडो भी तूसमें भी साइनिंग हो सकता है तो इसके बाद बाद बेड़ अभी आईडिया या फिर एक लेसन मिल गया होगा कि आपको एक टूर्णामेट में आगे बना है तेन प्लेयर लाइक प्रॉपर डिफेंश्व मिट्फिलर इस नीड़ेट उसके बाद दूसरा मेंच दो था वह था यहां पर ओडिसाइप सी वेसिस माजिया और फाइनल बेडिसाइप सी ने भी अपना प्रफ के लिए जाने जाते हैं यहां पर देखना को भर बर के जिस तरह से एक चीज़ से में सप्राइज हुआ कि उनके सारे गोल थे उसमें से चार से पांच गोल बेंटी डिफेंसिव लाइन ने किया है यहां पर एमिर आने वाडे मॉर्टादक फोल एंड डेल गारों इ मैंने जैसे बोला अटिकिंग ब्रांट फोल उनकी देख रही है आप देखें मुंबई सिटी के सामने भी टू-टू रही है उसके बाद बात करते हैं आज के होने वाले आईसल के मुकाबले के बारे में बैंगलूर एपसी वेसिस एपसी गोवा एक काफी इंट्रेसिंग म मनुलो मार्केस एपसी गोवा के लिए जो प्रोब्लम है यहां पर डेफिनेटली नुआस तो इस मैच को मिस करेंगे फ्रांट लाइन में दर सबीग इश्यू तूकि उदान्ता सिंग उस तरह से क्लिक नहीं हो पारे या फिर उस तरह से हो चांसिस बना नहीं पारे तो दर यहां पर उनकी डिफेंसिव क्यावदिक प्रफमस में भी रेप्लिकेट करें ताकि आपे डिफेंसिव ली भी एपसी गोवा स्वरिड हो पाया है उसके लाव अगर बैंगलूर एफसी की बात करें तो उनके लिए यहां पर शिवासक्ति की फो मैं वह एक सबसे बड़ा कं इस बाइड और उसके लाव उनके खेल रहे तो वह भी एक एडवंटेज है तो काफी एक क्लोस फैट में एक्सपक्ट कर रहा हूं एंड मेरा जो प्रेडिक्सन रहेगा इस मेंच का आइम सिंग डिस मैच ऐसे यहां पर क्या बोलते की वन निल विक्ट्री फोर दी बेंगल करना चाहती है एंड रिलाइंस ने फाइनली ऐसी न्यूज आ रहे है ब्लूंबर्ग ने रिकोड किया है कि अगर यहां पर रिलाइंस इसको टेक आवर कर लेती है स्टार स्पोर्ट एंड होट स्टार को फिर वह साउथ एस्या में सबसे बड़ी मीडिया कंपनी बन हो तुकि आप देखे पूरा मीडिया हाउस अब यहां पर इंडिया में भी सबसे बड़ा प्लेयर ओबियसली फिर रिलाइंस ही बन जाएगा क्योंकि सामने एक स्टोनी ओप्सन है अदर देन कोई इतना बड़ा प्लेयर है नहीं तो I think most of the matches या फिर वह सारी चीज है आपक झाल